अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे In Vitro fertilisation, या हम यहाँ पे इसको शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हैं Ivf के बारे में। तो Ivf यहाँ पे होता क्या है, ये क्या प्रोसेस है और क्यों किया जाता है, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको पता है जो यहाँ पे फीमेल बॉडी होती है वो यहाँ पे ओविडक्ट्स में यहाँ पे क्या करती है, एग्स को रिलीज करती है, या बोल सकते हैं जो फैलोपियन ट्यूब्स होता है वहाँ पे क्या करती है, एग्स को रिलीज करती है। और किसी कारणवश यहाँ पे क्या होता है, जो फैलोपियन ट्यूब्स होता है, ओविडक्ट होता है, वो यहाँ पे क्या होता है, ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से जो मेल बॉडी का जो स्पर्म होता है वो यहाँ पे क्या होता है, एग तक नहीं पहुँच पाता। और अगर स्पर्म एग तक नहीं पहुँचेगा तो वहाँ पे क्या होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो बेबी बॉर्न नहीं हो सकता। ऑब्वियसली फर्स्ट प्रोसेस नहीं होगी तो बाकी की प्रोसेस तो हो ही नहीं सकती। तो यहाँ पे क्या होता है, फ्यूज़न होना काफ़ी ज़रूरी है मेल एंड फीमेल गैमेट्स का, जब भी जाके यहाँ पे क्या होगा, बेबी बॉर्न होगा। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, ब्लॉक हो गया। ब्लॉक होने की वजह से ये आपस में नहीं मिलेंगे तो बेबी बॉर्न नहीं हो सकता। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, दूसरे तरीके से बेबी को बॉर्न कर सकते हैं, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और जो वुमन यहाँ पे बेबी प्रोड्यूस नहीं कर सकती उनको यहाँ पे क्या बोला जाता है, स्टेराइल बोला जाता है। और यहाँ पे जैसे कि आपने हिंदी भाषा में पढ़ा होगा, उनको यहाँ पे बांझ बोला जाता है और इंग्लिश में यहाँ पे क्या बोला जाता है, स्टेराइल बोला जाता है। और एक्चुअली जो हमारा In Vitro fertilisation जो Ivf की प्रोसेस होती है वो यहाँ पे क्या होती है, हमारी टेस्ट ट्यूब में होती है। तो इसको हम यहाँ पे क्या बोला जाता है, टेस्ट ट्यूब बेबी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इनको, टेस्ट ट्यूब बेबी भी बोला जाता है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इनकी प्रोसेस की। तो जो यहाँ पे ओविडक्ट हमारा यहाँ पे ब्लॉक होता है वहाँ तो हम इसको सही नहीं कर पाते, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, तो यहाँ पे जो फीमेल बॉडी का एग्स होता है वो यहाँ पे लैप्रोस्कोपी के जरिए यहाँ पे क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है। कैसे रिमूव करते हैं, यहाँ पे एब्डोमेन में छोटा सा कट लगाते हैं, उसके बाद वहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर को यहाँ पे क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट करने के बाद वहाँ पे क्या करता है, जो डॉक्टर होता है वो यहाँ पे ओवरी में से क्या करता है, जो छोटे छोटे एग होते हैं इनको वहाँ पे निकाल लेता है। निकालने के बाद यहाँ पे क्या करता है, जो यहाँ पे वुमन का जो हस्बैंड होता है, जो उसका पति होता है, उसके वहाँ पे क्या करते हैं, स्पर्म्स को ले लिया जाता है। और जो एग और स्पर्म दोनों का मिलना यहाँ पे जरूरी होता है। जो हम यहाँ पे फ्यूज़न की बात कर रहे हैं, मेल एंड फीमेल गैमेट्स का फ्यूज़न, जब भी जाके यहाँ पे जायगोट की फॉर्मेशन होती थी तो वहाँ पे होता क्या था, जो प्रोसेस होती थी वो यहाँ पे बॉडी के अंदर होती थी। बट इस वाले में यहाँ पे क्या होता है, Ivf में ये जो प्रोसेस होती है वो यहाँ पे बॉडी के बाहर करते हैं। कौन सी प्रोसेस, यहाँ पे जायगोट बनाने की प्रोसेस या फ्यूज़न की प्रोसेस। तो यहाँ पे क्या करा हमने, मेल बॉडी से स्पर्म ले लिया और फीमेल बॉडी से तो हमने यहाँ पे कट मार के एग निकाल लिया था। और दोनों को यहाँ पे क्या करेंगे, जो यहाँ पे टेस्ट ट्यूब होता है या हम कह सकते हैं जो ग्लास डिश होता है उसमें यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों को मिला देंगे, वहाँ पे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हो जाएगी। तो जो यहाँ पे फर्टिलाइजेशन एग है वो यहाँ पे किस में डेवलप हो जाएंगे, एम्ब्रियोज में डेवलप हो जाएंगे। और एक हफ्ते के बाद यहाँ पे एक या एक से ज़्यादा जो एम्ब्रियोज होंगे वो यहाँ पे क्या होंगे, वुमेन्स के यूट्रस में डाल दिया जाएगा। तो जो हमारा यहाँ पे नेचुरल वे में होता था वो यहाँ पे क्या होता है, जायगोट से हमारा यहाँ पे क्या बनता था, एम्ब्रियो बनता था और एम्ब्रियो यहाँ पे क्या होते थे, एम्बिड हो जाते थे यहाँ पे यूट्रस के थिन लाइन वॉल में। तो सेम यहाँ पे होगा, जो यहाँ पे इंसर्ट करेंगे वो भी यहाँ पे क्या करेंगे, यूट्रस के जो थिनिंग लाइन वॉल है वहीं पर करेंगे, जहाँ से बेबी को ब्लड वेसल से यहाँ पे फूड भी मिलता रहे। जैसे नॉर्मल वे में हमारा यहाँ पे क्या होता था, एम्ब्रियो एम्बिड होता था, वैसे ही यहाँ पे डॉक्टर क्या करते हैं, इसको एम्बिड कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। तो इसका मतलब जो यहाँ पे स्टेराइल वुमेन है वो भी यहाँ पे क्या कर सकती है, बच्चे को जन्म दे सकती है अगर उसका यहाँ पे ओविडक्ट ब्लॉक हुआ हो। और इसी प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोला जाता है, Ivf बोला जाता है, In Vitro fertilisation. और बहुत सी जगह इसको यहाँ पे टेस्ट ट्यूब बेबी बोला जाता है, जबकि ये बोलना यहाँ पे गलत होगा क्योंकि जो वुमेन होती है वो नौ महीने अपने पेट के अंदर ही रखती है, तो ये टेस्ट ट्यूब बेबी कैसा हुआ, तो ये टेस्ट ट्यूब बेबी कहना यहाँ पे क्या होगा, गलत होगा। तो होप आपको यहाँ पे Ivf के बारे में पता चल गया होगा। और जो Ivf की खोज करी थी वो यहाँ पे किसने करी थी, यहाँ पे लुइस ब्राउन ने करी थी जुलाई 1978 में। कब करी थी यहाँ पे, लुइस ब्राउन ने करी थी जुलाई में 1978 में। तो होप आपको ये वाला प्रोसेस यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।